दोस्तो अगर आप YouTube पर successful नहीं हो पा रहे, आपका कोई भी content नहीं चल रहा, views नहीं आ रहे, subscribers नहीं आ रहे, और हाँ पैसा भी नहीं कमा पा रहे, तो आज मैं आपको YouTube पर movies अपलोड करना सिखाऊंगा, वो भी 100% legal तरीके से, जहां copyright claim नहीं आएगा, लेकिन monthly revenue जरूर आएग जैसा कि आप इस channel को देख सकते हैं, जो कि verified channel है, और महिने के 11,000$ से 1,80,000$ की बीच में ये लोग कमा रहे, और इस channel को भी जो की एक और verified channel है, जो महिने के 17,000$ से लेकर के 2,76,000$ की बीच में कमा रहे, इसके साथ ही मैं आपको बीना मेहनत के, जो movie आपने अपलोड की है, उ उसी से इस website का use करते हुए extra 4,400$ की income करना भी सिखाऊंगा, इस video के बीच में ही, जैसा कि मैंने खुद किया है, इसलिए इस video को skip भी मत कीजेगा, दोस्तों अगर आपको लगता है कि किसी भी random website से आपने movie डाउनलोड किया, थोड़ा सा उसको edit किया और YouTube पे upload कर दिया, और आप कमाना शुरू कर दोगे, तो मैं आपको बताता हूं कि copyright claim और copyright strike आपको उतनी ही तेजी से मिलेगी, जितनी तेजी से यमराज किसी भी मरते हुए इंसान के पीछे जाता है, बड़े बड़े production houses, करोरो रूपे लगा के movies बनाते हैं, वो कभी नहीं चाहेंगे कि आप उन लेकिन इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आपको दोनों चीज़े नहीं करनी है, ना चैरा दिखाना ना वोईस ओवर करनी है, एक AI टूल की मदद से मैं आपको बताऊँगा जिसके बारे में दुनिया में सिर्फ 5% लोगों को पता है, इस टूल की मदद से आप हिंद आप इन चीज़े बताऊँगा, ध्यान से सुन लो, पहला ट्रेंडिंग मूवीज आपको कैसे डूढ़नी है, जिस पर बहुत ज्यादा सर्चेज होते हैं, बहुत ज्यादा लोग देखना जाते हैं इस मूवीज को, सेकेंड कॉपीराइट फ्लिक क्लिप्स और इमेज़े कहां से आपको लेनी है, तीसरा पॉइंट आपको इंसानों जैसा वोइस ओबर कैसे मिलेगा, कहां से आप डाउनलोड करोगे, चौथा पॉइंट की एडिटिंग कैसे आपको करनी है, पांचमा पॉइंट वीडियो की SEO आपको कैसे करनी है, छाटा पॉइंट आप से 11,000 डॉलर के बीच मैंने 7,000 डॉलर इस strategy को यूज करके कमाया, आप भी कमा सकते, चलो करते हैं मूवीज को copy और paste, लीगल तरीके से, तो दोस्तों अभी हम ढोनेंगे कौन सी मूवीज ट्रेंडिंग चल रही है, और उसे हम YouTube पर अपलोड करेंगे, आपको जाना है IMDV के और explore option पर click करो, इसके बाद movies वाले section पर click करो, तो आपको दिखेगा कि YouTube कुछ movies आपको recommend कर रहा है, जिने लोग काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं या देखना चाहते हैं, इस movie को देखो और ये काफी bold लग रही है, और जाहिर है कि लोग ऐसी movies काफी ज्यादा पसंद करते ह तो मैं YouTube पर search करूँगा hate story 3 clips, इसके बाद मैं filter वाले option में जाकर के creative comments चूज कर लूँगा, और इतने सारे videos मेरे सामने हैं, जिने मैं बीना copyright के use कर सकता हूँ, अब मैं इन clips को एक एक करके अपने phone या laptop में download कर लूँगा, आपको link copy करना है, इस website पर जाकर paste करना है और clips download कर लेनी है, यह आप पूरा का पूरा process मोबाइल पर कर सकते हो, अब आपको search करना है YouTube audio library, इस website पर YouTube खुद आपको हजारों copyright free music provide करता है, search bar में जाकर लिखिए आप cinematic, और नीचे आपको option दिखेगा cinematic genre का, उसे आप select कर लीज़, यहाँ आपको कई सारे अच्छे cinematic music मिलेंगे, जो आपकी वीडियो को movies वाला feel देंगे, और आपकी audience को भी अच्छा लगेगा, कोई भी music चूज कर लो यहाँ से और download कर लो इसको, अब हम इंसानों जैसा voiceover generate करने वाले हैं, Google पर जाकर search करो, hate story 3 movie synopsis, या जो भी movie आप upload करना चाहते हो, उसका synopsis Google पर ढून लो, अब IMDV वाला link जो भी सामने आएगा, उसको open कर लो, इसके बाद storyline के नीचे plot synopsis दिखेगा आपको, उसे open करो, यहाँ पे आपको पूरे movie की कहानी short में लिखी हुई मिल जाएगी, इसे copy करो, और अपने phone या computer पर Google Translate open करो, जो text आपने copy किया, उसे हिंदी में translate कर लो, अब आप इ कोई spelling mistake है, या word में mistake है, तो उसको आप change कर लो, अब ये पूरा का पूरा text यहाँ से copy कर लो, और search करो clipchamp.com, यहाँ पहले आपको sign up करना है, फिर login करने के बाद, create video वाले option पर click करना है, यहाँ पर आपको बहुत सारे features दिखेंगे, आपको सिर्फ record and create वाले option पर click करना है, यहाँ आपको text to speech select करना है, language में जाकर आप Hindi सर्च कर लो और select कर लो, इसके बाद आपको male और female दो आवाजें मिलेंगी, मैं यहाँ पर female voice चूज कर रहा हूँ, अब enter your text वाले section में, जो text आपने copy किया था चंगादी.com से उसको यहाँ पर paste कर लो, अब हम इसे सुन कर देख अब आप save to media वाले option पे click कर दीजे, इस website पर आप सीधा audio download नहीं कर सकते, आपको video format में इसे download करना पड़ेगा, जिसको मैं audio में convert करना अभी आपको सिखाऊंगा, इस audio के साथ मैं एक image add कर लेता हूँ, और इसे download कर लेता हूँ, अब आपको google पे search करना है video to mp3 converter, यहाँ पे तो अभी मैं editing mobile editor पर कर रहा हूँ, लेकिन आप किसी भी mobile app का use करके यह editing कर सकते हैं अपने ही mobile पर, यहाँ पर मैंने movie के सारे clips download करके रखे हुए, और साथ में background cinematic music और voiceover भी download किया हुआ है, सबसे पहले हम movie clips को एके करके add करेंगे, इसके बाद हम voiceover track add करेंगे, और last में cinematic music background क अब मैं आपको final editing करके यह file दिखाता हूँ, editing complete हो चुकी है, मैं आपको play करके दिखाता हूँ, यहाँ मैंने background music को बिल्कुल हलका रखा हुआ है, ताकि voiceover साफ साफ सुनाई दे, और voiceover के हिसाब से ही मैंने video clips को adjust किया हुआ है, जैसे कि voiceover में कोई dialogue अगर है, तो video clips में कौन साफ वहाँ पर video clip आना चाहिए, यह मैंने adjust किया हुआ, यह आपको थोड़ा सा देख लेना है, दोस्तो अगर आपको YouTube पर किसी trending movies के creative comments वाले clips नहीं मिलते हैं, तो घवराने की कोई जरूरत नहीं है, आप किसी भी website से movie डाउनलोड करके 8-9 second, इससे ज्यादा नहीं, 8-9 second का एक clip आराम से use कर सकते हैं, बस ध्यान रखिए कि कोई भी company का नाम या logo उपर नहीं दिखाई दे रहा हो, और video की original voice आपने हटा दियो, अब हम इस फाइल को export करेंगे और YouTube पर upload करेंगे, तो दोस्तो मैंने अभी अपने एक चैनल पर यह वाली जो अभी बनाई थी, मैंने movie क Synopsis वीडियो वो upload कर दिया है, इसका छोड़ा सा clip मैंने export किया हुआ है और upload किया हुआ, आप देख सकते हो, यहाँ पर कोई copyright कुछ भी नहीं है, यहाँ पर, मैं आपको वीडियो प्ले करके भी दिखा रहा हूँ कि मैंने वही वीडियो अपलोड किया है कि नहीं, तो देख text revenge from cheating wife, इस तरह के title देख के लोग बहुत ज़्यादा attract होते हैं, और click करने के chances बहुत ज़्यादा रहते हैं, और यहाँ से आपको नीचे thumbnail चूज करना है, अगर heroine का thumbnail सबसे बेस्ट है क्योंकि इस पर click होने के chances बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो अभी आप क्या कीजे, य आपको बस कुछ नहीं करना, छोड़ देना, यह movie जो आपने upload किया, synopsis वीडियो, इस पर बहुत ज़्यादा views आएंगे, लोग clicks करेंगे, आपको engagement मिलेगा, subscribers मिलेंगे, monetization भी इसका 110% होता है, मुझे पता है, क्योंकि मेरा friend ऐसा ही काम करता है, ठीक है, तो यहाँ पे एक तो मैं आपको पता हूँगा, यह सब कैसे करना है, और यह बहुत इंपोर्टन, इसके नीचे copyright disclaimer आप जरूर दे दीजिए, ताकि आपको copyright का कोई issue बिल्कुल भी ना है, और वैसे भी copyright free है, लेकिन safety के लिए यह disclaimer देना बहुत जरूर है, मैं आपने वीडियो के description में यह दे आपको बता रहा हूँ कि लिंक कैसे copy paste करना है आपको, जहांसे आप 4,400 डॉलर तक कमा सकते हो, मैंने 7,000 डॉलर तक कमाया था एक साल के अंदर, तो चलिए इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक movie website है, जिसका नाम है fmovies.hn, इस टाइप के आपको बहुत सारे website मिल ज दिखाते हैं, हाँ, ये लोग कमाई करते हैं, क्योंकि movies के बीच में ये लोग बहुत सारे ads दिखाएंगे, क्योंकि इनको भी पैसा कमाना होता है, तो आप क्या करो, बहुत सारे लोग को ये sites नहीं पता होती है, तो आपको क्या करना है, इस website पर जाना, जिसका नाम है cpagrip dot com, यहाँ पर आपको register करना है, आपको फिर लोग इन करने के बाद, आप ध्यान से देखिए, मैं जो भी बता रहो, बहुत ही important steps है, यहाँ पर आपको monetization tools दिख रहा होगा, इस पर आपको click करना है, यह इसके मीचे आपको जाना है URL and file lockers, तो यह क्या चीज है, मैं आपको explain कर देता हूँ, यह content locker है, content locker का क्या मतलब होता है, मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे कि आपने एक link दिया, वो link किसी website पर जाके खुलता है, तो इसके बीच में content locking का काम यह होता है, कि आपके user को, आपके destination website तक ले जाने के बीच में content locking का strategy होता है, यह कुछ offers दिखाता है, यानि कि वो इस link पर अगर click करते हैं, तो click करके जो भी यहाँ पर बताया जाएगा task, उसको complete करने के बाद उस website पर पहुंच जाएगी, आपका फाइदा क्या होता है, कि बीच में जो भी offers पर लोग click करते हैं, वहाँ से आपको पैसे मिलते हैं, तो लोगों को पता भी ने चेक कर देना इस option को और यहाँ पर continue पर click कर देना, ठीक है, तो यहाँ पर आपके सामने ऐसा कुछ screen open हो रहा है, तो आपको क्या करना है, टेंपलेट से यहाँ बहुत सारे दिये हुए, यहाँ से आपको को भी टेंपलेट चूस कर सकते हैं, यह थोड़ा colorful लग रहा है, और यहाँ पर जब आपका user click करेगा उस link बर तो उसको यह वाला इंटरफेस है, यह दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जेनल पर आप जाना है, और यहाँ पर choose a survey जो लिखा हुए, यहाँ पर लिख दीजे कि download movie, तो यह देखने में भी general लग रहा है कि अब यहाँ पर आप जब जाईएगा, यहाँ पर आपको दिखा रहा हुए, एक second मैं आपको थोड़ा नीचे ले आके दिखा रहा हुए, यह जो portion है, यहाँ पर लिखावा locked URL, तो यह वाली जो website है, जहाँ पर आप सर्च कर लिजे, आप सर्च जरूर कर लिजेगा कि वो जो movie आप दिखाना चाहते हो, वो ऐसे websites पर available है या नहीं, तो मेरी जो movie थी, hate story 3, वो इस website पर available है, तो इस movie का link में copy करता हूँ, और सीरह यहाँ पर जाके मैं paste कर देता हूँ, ठेक है, यहाँ पर ready हो गया, अब आपको access time जो दिया हुआ, 24 गंटा, इसको आपको कर देना है forever, क्योंकि आप जिन्दगी बर यहाँ पर clicks अगर होते रहेंगे, तो जिन्दगी बर आपको पैसा मिलता रहेगा, यह strategy बिल्कुल 110% working है, आप YouTube पर search करके देख सकते हो, CPA grip लिखिए और देखिए यह कैसे काम करता है, तो यहाँ पर बस इतना ही मुझे करना था, अब अगर show offers की अगर बात करूँ, यहाँ पर तो आपको click करना है, तो आप जो target audience जिस country में आप दिखाना चाहते हो, उसकी हिसाब से यहाँ पर country select कर लिजे, तो मैं इंडिया किया, तो इंडिया से related इतने सारे offers मुझे दिखाई दे रहे, अब मैं payout पर click करता हूँ, तो यहाँ पर म calculate करके दिखाता हूँ, आपके वीडियो पर यूटूब वीडियो पर अगर एक लाख व्यूज आते हैं, वहाँ से एक लाख का मैं 10% भी अगर consider करता हूँ कि इस link पर click करते हैं, तो होता है 10,000, तो 10,000 यहाँ पर into अगर मैं करता हूँ आपका 1.11 डॉलर, तो यह आपका य सिरफ link पर click करने का और YouTube monetization आपको अलग से पैसे देगा, तो आपको यहाँ पर करना क्या, यह आपको इतना हो गया, अब यहाँ पर आप simply यहाँ पर save कर लिजी इस चीज़ को, अब यहाँ पर मेरा save हो चुका है, यह offer, सब कुछ complete हो चुका है, अभी आपको एक link यहाँ प चूज कर लो, कोई सा भी चूज कर सकते हो, और यहाँ से copy link का option मिलेगा, यह copy कर लिए आपने, यह मैं चैनल के description में आऊँगा, और जहाँ पर मैंने लिखा था, watch full movie, उसके बगल में मैं यह link paste कर दूँगा, ठेक है, बस इतना ही आपको करना है, और इसके बाद next करके आप वीडियो को publish कर दीजे, आपका YouTube से भी पैसा बनेगा, आपका यहाँ से affiliate से भी पैसा बनेगा, आप सोच भी ने सकते, सोते सोते यहाँ पर actually पैसा बनता है, चैनल पर अगर नए हो तो subscribe कर लो, वीडियो अच्छे लगी तो like कर लो